वीडियो में हम बात कर लेते हैं EIGRP का जो सिक्योरिटी के कॉन्फ़िगरेशन का पार्ट है which is EIGRP authentication, right. और ऑथेंटिकेशन जो EIGRP सपोर्ट करता है वो सिर्फ MD5 encryption वाली करता है ना। तो ऑलमोस्ट सारी की सारी routing protocol they support authentication, और कुछ ऐसी है जो प्लेन टेक्स्ट ऑथेंटिकेशन भी सपोर्ट करती है जो कि ना के बराबर है, है ना। और जैसे कि EIGRP है, it supports MD5 authentication. So कैसे करना कॉन्फ़िगरेशन उसके लिए देख लेते हैं। और EIGRP का जो ऑथेंटिकेशन का पार्ट है वो दो तीन you know step का प्रोसेस है। अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक की जनरेट करनी है सबसे पहले तो, है ना, की चेन बनानी है। तो मान लो आपके इंटरेस्ट के router, router one and router two, है ना। तो राउटर वन पे आप लिखेंगे की चेन और यहाँ पे कोई भी एक नाम दे दो, मान लो मैंने नाम दे दिया टेस्ट, एंटर करोगे तो आप एक सब मोड के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे एक की डिफाइन कर दो, मान लो मैंने नंबर दे दिया वन, है ना। अब इस वन के अंदर आपको एक की स्ट्रिंग होता है जिसको बोलते हैं हम EIGRP का पासवर्ड, है ना, आपकी की क्या है वो। तो की स्ट्रिंग मैंने लिख दिया मान लो जी टेस्टिंग फॉर एग्जांपल, है ना। एग्जिट करोगे यहाँ से, एक बार और एग्जिट करना पड़ेगा क्योंकि आप दो सब मोड के अंदर हो, या फिर कंट्रोल जेड कर दो, जो भी आपका। ये पहला स्टेप पूरा हो गया आपका। और ये स्टेप क्या बोलता है कि भाई आपने अपनी की जनरेट कर दी है। सेम टू सेम काम आपको दूसरे राउटर पे भी करने हैं। पहले हम एक बार राउटर वन पे निपटा देते हैं। अभी तक कोई भी नेबरशिप डाउन नहीं होगी क्योंकि आपने सिर्फ ये क्रिएट की है, इंटरफेस पे अप्लाई नहीं किया है। तो सेकंड प्रोसेस होता है आपकी की को, आपकी की चेन को इस इंटरफेस पे अप्लाई करना। तो आप interface F A zero by zero पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे interface F A zero by zero I P authentication और की चेन। किसके लिए लगा रहे हो की चेन आप? आपके EIGRP 100 process के लिए। और की चेन का नाम, नाम लिखना है आपको, है ना, पासवर्ड नहीं लिखना है। टेस्ट और एंटर करके, और आप यहाँ पे मोड भी डिफाइन करेंगे कि आपका कौन सा मोड है, आईपी। और अब यहाँ पे देखोगे ना आप तो आपकी नेबरशिप डाउन आ चुकी होगी क्योंकि आपने एक साइड तो कर दिया, दूसरे राउटर पे नहीं किया है। तो ये देखेंगे लैब के अंदर आईपी ऑथेंटिकेशन, फिर यहाँ पे क्या करोगे आप, की चेन क्या हो गया था, हाँ ऑथेंटिकेशन के बाद, और आप मोड डिफाइन करोगे EIGRP 100 के लिए। ये थोड़ा सा अटपटा है EIGRP में ना, आगे पीछे कैसे मोड के साथ ही MD5 होना था, फिर EIGRP 100 हो जाता, पर इसमें लास्ट में लिखना है MD5। तो जी ये तीन स्टेप हुए। स्टेप वन, स्टेप टू, और ये स्टेप टू का ही पार्ट मान लो दोनों को, या अलग अलग स्टेप मान लो, तो आपकी मर्जी है ना। तो बेसिकली सेकंड स्टेप ही है ये एक तरह से। सेम चीज चीज जब आप इस राउटर पे करोगे, आप इस पे भी की चेन बनाओगे टेस्ट के नाम से, की वन डिफाइन करोगे, की स्ट्रिंग सेम आप डिफाइन करोगे टेस्टिंग, और इंटरफेस पे जाके पहले आईपी ऑथेंटिकेशन में की स्ट्रिंग डिफाइन कर दोगे टेस्ट, और फिर अपना बता दोगे you know encryption mode MD5, और इन दोनों के बीच में नेबरशिप आपकी आ चुकी होगी। ठीक, तो ये थियरी देख लो एक बार जरा यहाँ से, फिर हम लैब की बात करते हैं। ओके, और ये कुछ वेरिफिकेशन की कमांड्स हैं। चलिए हम क्या करते हैं, डायरेक्ट रुख करते हैं अपने या इसकी क्या बोलते हैं जी एन एस थ्री की तरफ, है ना। So let's say there are two routers that we are interested in forming the neighborship between. Let's say this is your router 1 and let's say this is your router 2. Okay, और AS100 का पार्ट है दोनों फॉर एग्जांपल, और मैंने क्या कर दिया, दोनों को जोड़ दिया है आपके let's say serial link से फॉर एग्जांपल। और अगर आप देखेंगे इनके बीच में मान लो मेरे को लिंक जो बनाना है वो आप सबनेटिंग क्लासलेस क्लासफुल जो मर्जी चाहे, पर अभी तो हम टेस्ट कर रहे हैं तो आप कुछ भी रखो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एक लूप बैक भी बना लूंगा आर वन पे जस्ट फॉर you know एक बेसिक टेस्टिंग पर्पज के लिए। तो क्या करते हैं, एक बार पहले कॉन्फ़िगरेशन करके देख लेते हैं। R one R two, okay. So अगर हम चलते हैं आर वन और आर टू पे, तो let them be on first. तो सबसे पहले हम कर लेते हैं एक बार आईपी एड्रेस की कॉन्फ़िगरेशन। तो इंटरफेस सीरियल सिक्स बाय ज़ीरो पे आईपी एड्रेस मान लो हम डाल देते हैं टेन डॉट ज़ीरो डॉट वन, और ये आपका है आईपी एड्रेस। ठीक है, इस तरह से ही आप इंटरफेस लूपबैक भी डिफाइन कर लो, और यहाँ पे मान लो आपने दे दिया वन डॉट वन, और ये आपका हो गया जी लूपबैक पे। ठीक है, सिमिलरली आप राउटर टू पे चलते हैं और आपने दे दिया जी interface serial six by zero IP address. आप स्किप कर सकते हैं, आगे निकल सकते हैं थोड़ा बहुत वीडियो को अगर ये आपके लिए बिल्कुल बेसिक है तो, एंड एग्जिट। अब मैं क्या करता हूँ, EIGRP का प्रोसेस रन करता हूँ दोनों राउटर पे। तो router EIGRP AS number hundred and network मैंने क्या कर दिया, आप या तो ज़ीरो डॉट ज़ीरो डॉट ज़ीरो डाल लो, नहीं तो फिर आप you know मेरी तरह जैसे मैंने क्या कर दिया, सिंपली दोनों ही रूट एडवर्टीज करा दिए हैं EIGRP के अंदर। सेम यहाँ पे आप करोगे EIGRP 100 के प्रोसेस में आप 10 के नेटवर्क को एडवर्टीज करा दोगे और थोड़ी देर के बाद आपकी नेबरशिप अप आ जाएगी। Do show IP EIGRP neighbour and yes now they are neighbour. अगर आप ट्राई भी करेंगे आप अपने लूप बैक को पिंग करने का तो yes you are able to do that. अभी क्या करना है आपको की और वो सब you know authentication वाला प्रोसेस जनरेट कर, करके देखना है।
चलो, पहला स्टेप क्या है अपना, जो आपको करना है की जनरेट, है ना। तो जी उसके लिए की चेन और कोई भी एक नाम दे दो, मैंने टेस्ट का नाम दे दिया। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, की का नंबर डिफाइन कर लेता हूँ जिसके अंदर आपको पासवर्ड या की स्ट्रिंग जिसको बोलते हैं वो डिफाइन करना है। तो मान लो मैंने रख दिया है जी टेस्टिंग। एग्जिट करो, एग्जिट करो और फिर इंटरफेस पे जाओ। अभी तक देखोगे अगर do show IP, do show IP EIGRP neighbour, तो देखो नेबरशिप बनी हुई है। अभी इधर कोई एरर मैसेज नहीं आया हुआ है। पर जैसे ही आप अपने इंटरेस्ट के इंटरफेस पे जाओगे और वहां पे लिख दोगे आईपी authentication mode, पहले डिफाइन करो बाद में करो, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो मैंने बोल दिया कि की चेन, और की चेन का नाम क्या है, अभी टेस्ट यहाँ पे नहीं डिफाइन करना, यहाँ पे पहले आपको EIGRP बताना है किस प्रोसेस के लिए, और फिर आपको यहाँ पे लिखना है आपके की चेन का नेम, ना कि की स्ट्रिंग का नेम, है ना। चलो जी, क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ पे ना तो आपसे क्या पूछ रहा है वो name of the key chain. तो कई सारे लोग यहाँ पे गलती कर देते हैं, वो पासवर्ड लिख देते हैं, की स्ट्रिंग को लिख देते हैं। देखो यहाँ पे क्या आ गया जी आपका बैड ऑथेंटिकेशन कुछ ऐसा लिखा आएगा। और अच्छा नेबरशिप अभी भी दिखा रहा है क्या ये, कि अगर मैं चेक करता हूँ do show IP EIGRP neighbour, तो नेबरशिप दिखा रहा है। ऐसी बात क्यों है? चलो मैं क्या कर लेता हूँ, आपकी ऑथेंटिकेशन में मोड EIGRP 100 के लिए MD5 define कर देते हैं, ठीक है। अब आप देखोगे जब हमने तीनों प्रोसेस पूरे कर लिए हैं तो यहाँ पे क्या मैसेज आया है कि जी ऑथेंटिकेशन फेल्ड। अगर मैं थोड़ा इसको इधर करता हूँ, ये देखिए ऑथेंटिकेशन फेलियर। तो पहले हमने क्या किया, की चेन बनाई, उसमें की स्ट्रिंग डिफाइन किया। दूसरा प्रोसेस हमने क्या किया कि हमने वो की चेन अप्लाई कर दी उस इंटरफेस के अंदर जाके, और फिर हमने मोड डिफाइन कर दिया। तो ये तीनों प्रोसेस करते ही हमारी नेबरशिप क्या हो जाएगी, डाउन। अब अगर do show IP EIGRP neighbour करोगे आप तो यहाँ पे कोई नेबरशिप आपको नहीं मिलेगी। तो क्या करना पड़ेगा आपको, सेम टू सेम पैरामीटर यहाँ पे भी डिफाइन करने पड़ेंगे। चलो जी, टेस्ट में गए, की में गए, की स्ट्रिंग आपने बनाई, एग्जिट करो, यहाँ से एग्जिट करो, फिर आपके इंटरेस्ट के इंटरफेस में जाओ जो है सिक्स बाई जीरो, यहाँ पे आईपी ऑथेंटिकेशन, और फिर क्या करना था, की चेन, नाम, और इससे पहले क्या करना है, ये किसके लिए है, EIGRP के प्रोसेस 100 के लिए, और फिर यहाँ पे आपको नाम देना अपना टेस्ट।
और चेक करोगे do show IP EIGRP neighbour, तो अभी भी कुछ नहीं है, तो क्योंकि आपको भी क्या करना है, अपना मोड डिफाइन करना। आईपी authentication mode किसके लिए, EIGRP 100 के लिए, जो कैसा होना चाहिए, MD5। इतना करते ही आपकी एडजेसेंसी अगर सब कुछ ओके है तो अप आ जानी चाहिए, जो कि आ चुकी है। तो अब अगर आप चेक करेंगे do show IP EIGRP neighbourship, now you can see you have the neighbourship. तो अब अगर आप दोबारा ट्राई करते हैं अपने लूप बैक को पिंग करने का, now you can see that. तो जी ये है जो, जो अपना तरीका है एक ऑथेंटिकेशन इनेबल करने का EIGRP के अंदर। एंड, uh, ये थियरी है जो मैंने आपको दिखा दी है। और कुछ वेरिफिकेशन कमांड अगर आप चाहें तो शो की चेन, अगर, uh, शो की चेन है ना, अगर आप चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं और डीबग करके देख सकते हैं। अगर कोई दिक्कत आती है ना तो वैसे डीबग तो प्रोडक्शन में तो नहीं है ये रिकमेंडेड, बट जब आप खुद टेस्ट कर रहे हैं या फिर सीख रहे हैं तब आप डीबग करके अगर देखें डीबग EIGRP पैकेट्स, तो काफ़ी सारी बैकग्राउंड की डिटेल्स आपको मिल जाएगी। ठीक है जी, और कोई है इसमें वेरिफिकेशन की कमांड ऐसी नेबर्स में? अच्छा वो तो है ही, फिर नेबरशिप आ रही है तो इसका मतलब आपने ओके रिपोर्ट कर दिया है सब कुछ, अदरवाइज फिर आपका you know, um, कोई गड़बड़ है किसी ना किसी पैरामीटर में। और आप शो रन कर सकते हो अगर अपने डिटेल्ड पैरामीटर चेक करने हैं तो की चेन आपका की स्ट्रिंग, और इंटरफेस में जाओगे तो यहाँ से आपको अपना मोड दिखेगा और आपने कौन सा की चेन यहाँ पे अप्लाई किया है। सो आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव थी आपके लिए, एंड, uh, मिलते हैं अगली वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे EIGRP के लोड बैलेंसिंग की। तो उसी टोपोलॉजी पे वापस से आएंगे जिसमें हमने लैब की थी कॉन्फ़िगरेशन, वो जो कॉम्प्लेक्स सी थी, और वहां पे हम वेरिएंस कमांड वगैरह का यूज करेंगे और उससे देखेंगे कि किस तरह से हम, you know मल्टीपल लिंक्स के बीच में लोड बैलेंस करवा सकते हैं, है ना, इक्वल अनइक्वल और वो सब। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए और you know मस्त रहिए। बाय।